एक विशाल जंगल के एक बरगद के पेड़ पर एक कौवे पक्षी का जोड़ा रहता है। एक दिन कौवा अपनी पत्नी के लिए छोटा सा अंडा लेकर आता है। कौवा कहता है,
ये देखो प्रिय, मैं तुम्हारे खाने के लिए एक अंडा लेकर आया हूँ। तुम इसे खाओ और इसका स्वाद बताओ।
ठीक है, मैं इसे अभी रख लेती हूँ। कुछ देर बाद खा लूँगी और उसके बाद स्वाद भी बताऊँगी।
कुछ देर बाद कौवा वहाँ से उड़कर दूर चला जाता है। उसकी पत्नी अंडे को बहुत ध्यान से देखती है। उसके कोई बच्चे नहीं रहते हैं। वो अंडे को दया भाव से देखने लगती है। वो उसे एक स्थान पर छिपा देती है और बीच-बीच में उस पर बैठकर उसको सेकती रहती है। कौवे को इस बात की जानकारी नहीं लगने देती है। एक दिन कौवे को उस अंडे का ध्यान आ ही जाता है और वो अपनी पत्नी से प्रश्न पूछता है।
प्रिय, मैं उस दिन तुम्हारे लिए एक अंडा लाया था। क्या तुमने उस अंडे को खाया? हाँ, खाया था। बहुत अच्छा था।
इस तरह कौवे की पत्नी कौवे से झूठ बोलकर अंडे को संभालती रहती है। कुछ दिन बीत जाते हैं। कुछ दिन बीत जाते हैं। एक दिन उस अंडे में से एक प्यारा सा तोते का बच्चा निकलता है। कौवे की पत्नी यह सब देखकर बहुत खुश हो जाती है और वो उसे बहुत प्यार करती है। वो बच्चा धीरे-धीरे बड़े होने लगता है और वो उसे माँ कहकर पुकारने लगता है। कौवे की माँ कहती है,
मेरे प्यारे बच्चे, मैं तुम्हें पालूँगी, खिलाऊँगी, बड़ा करूँगी, तुम्हें उड़ना भी सिखाऊँगी, नीले आकाश की सैर कराऊँगी। ये लो अमरूद खा लो, मैं तुम्हें लाल मिर्च भी खिलाऊँगी।
माँ, तुम कितनी अच्छी हो, मेरा कितना ख्याल रखती हो।
इतने में कौवा भी वहाँ पर आ जाता है और वो उस तोते के बच्चे को देखकर सोच में पड़ जाता है और पूछने लगता है।
ये तोते का बच्चा कहाँ से आ गया? क्या तुमने दूसरों के बच्चे को पालने का ठेका ले लिया है?
मेरे घोंसले में तोते का आखिर क्या काम है?
अरे मेरे प्यारे स्वामी, इसे तोते का बच्चा मत कहिए, ये तो मेरा ही बच्चा है। मैंने इसे गोद लिया है। ये हमारा राज दुलारा है, आंखों का तारा है। यही हमारे पुत्र होने का फर्ज निभाएगा, हमारे काम भी आएगा।
तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया है? तोते का बच्चा आखिर कौवे का बच्चा कैसे बन जाएगा? ये हमारे किसी काम नहीं आएगा। ये हमारे ऊपर मुसीबत आने पर कुछ भी नहीं करेगा और चुपचाप उड़ जाएगा। तुम इसे यहाँ से दूर करो।
नहीं नहीं, मैं इसकी माँ हूँ। भला माँ अपने बच्चे को अपने से दूर कैसे करेगी? तुम आइंदा ऐसी बात भी मत करना। मैं इसे हमेशा अपने पास ही रखूंगी। इसे मैं खिलाऊंगी, पिलाऊंगी, बड़ा करूंगी, इसके साथ खेलूंगी और इसे अच्छे से उड़ना भी सिखाऊंगी।
पहले तुम मुझे ये बताओ कि ये तोते का बच्चा तुम्हारे पास आया कहाँ से?
आप ही इसे लेकर आए थे और पूछते हो कैसे आया?
क्या बक रही हो? आखिर मैं तोते को बच्चे को पकड़कर यहाँ क्यों लाऊंगा?
मैं आपको बताती हूँ। क्या आपको याद है आप एक बार मेरे लिए एक अंडा लाए थे? ये भी कहा था इसे खा लेना और बताना कि इसका स्वाद कैसा है।
हाँ हाँ, याद आया। तुमने तो उसे खा लिया था।
खाया नहीं था, उसे छिपा दिया था और आपसे झूठ कहा दिया था। उसी अंडे में से ये प्यारा सा तोते का बच्चा निकला है। मैंने इसे अपना बेटा मान लिया है। ये बहुत ही प्यारा है।
तुमने अच्छा नहीं किया, अब तुम ही इसे संभालना।
वो तोते का बच्चा धीरे धीरे बड़े होने लगता है। उसकी कौवा माँ उसका पूरा ख्याल रखती है, उसे प्यार करती है, उसे खिलाती है, उसके साथ खेलती है और उसे उड़ना भी सिखाती है। तोते का बच्चा अच्छी तरह से उड़ने लगता है। एक दिन जंगल में शिकारी आता है और पंछियों को फंसाने के लिए जाल लगाता है। इस पर दाने डाल देता है। कौवा वह देखकर लालच में आ जाता है और वहीं पर उतर जाता है। इसी तरह वो उस जाल में फंस जाता है।
कौवा कहता है,
बचाओ बचाओ बचाओ, मुझे कोई तो इस जाल से बचाओ, कोई तो बचाओ मुझे इस जाल से। मेरे दोनों पैर फंस चुके हैं, अरे कोई तो आओ।
कौवे की यह आवाज़ कौवे की पत्नी के कानों में पहुंच जाती है। वो अपने बेटे तोते को लेकर वहां शीघ्र ही पहुंच जाती है। माँ कहती है, तोता बेटा,
तुम्हारे पिता के प्राण संकट में हैं, वो जाल में फंसे हुए हैं। तुम अपनी नोकीली चोंच से इस जाल को काट कर इन्हें इस जाल से जल्दी से आजाद करा दो।
कि हाँ माँ, अभी मैं इस जाल को काट देता हूँ, बाबूजी को आजाद करा दूंगा। बाबूजी आप जरा भी चिंता ना करें, मैं अभी अपनी नोकीली चोंच का कमाल दिखाता हूँ।
तोता बेटा बड़ी तन्मयता से से जाल को काटने लगता है और इतने में शिकारी आ जाता है और कौवा डर जाता है। शिकारी कहता है,
बड़े मौके से पहुंचा हूँ, अब तो कौवा और तोता दोनों ही मिल जाएंगे।
कि शिकारी सपना देखना छोड़ दे, अब तो हम बाप और बेटा दोनों हवा में उड़ जाएंगे।
जैसे ही शिकारी उन दोनों को पकड़ने के लिए जाता है, तोता कौवे को लेकर उड़ जाता है। इस तरह तोता अपने पिता कौवे को आजाद करा देता है। तोते की माँ भी बहुत खुश हो जाती है। तोते की माँ कहती है,
हमारे बेटे ने जाल को काटकर आपके प्राण बचा लिए। मैंने कहा था ना कि हमारा बेटा हमारे काम जरूर आएगा। ये बहुत लायक बेटा है। अब आप ये बताइए कि इसकी असली माँ आखिर है कहाँ? आप अंडा कहाँ से लाए थे?
तुम दोनों मेरे साथ चलो, मैं तुम्हें इसकी असली माँ से मिलवा दूंगा।
कौवा उन दोनों को लेकर तोते की असली माँ के पास पहुंच जाता है। तोते की माँ घोंसले में बैठी होती है। कौवे की पत्नी कहती है,
बहन, ये तुम्हारा बेटा है। मेरे पति तुम्हारा अंडा उठा लाए थे। मैंने इसे पाल पोस कर बड़ा किया है। तुम इसकी वास्तविक माँ हो, इस पर तुम्हारा अधिकार है।
आप दोनों एक ही पेड़ पर रहिए, मैं तो दोनों का ही बेटा हूँ। मेरी दो दो माताएं हैं, मैं बड़ा ही भाग्यशाली हूँ। आप दोनों का प्यार मुझे हमेशा मिलेगा।
इससे बड़ी बात मेरे लिए आखिर क्या हो सकती है?
देखो हमारे बेटे ने कितना अच्छा रास्ता निकाला है। इस तरह से हम दोनों खुश रहेंगे। हाय, हमारा लाल हमारी आंखों के सामने रहेगा।
उसके बाद वे सब एक ही पेड़ पर खुशी खुशी रहने लगे।